मदुबनी के बेनीपटी थाना च्छेत्र के चर्चित महम्मद पुरहत्यकान का मुख्यारोपी और पचास हजार का कुख्यात इनामिय पराधी नवीन ज्जा को मदुबनी पुलिस ने गिरपतार कर सलाखों के पीछे भेज दिया है नवीन ज्जा की गिरपतारी पच्छमी बंगाल के हाउरा के जक्छा से हुई है सुक्रबार को नवीन को हाउरा के सीजियम कोट में पेस किया गया जहां मजिस्टेप ने उसे दो दिनों के ट्रांसिट रिमांट पर बिहार स्टीअप के हवाले कर दिया अदाला द्वारा दिये गए फैसले के बाद स्टीअप उसे पटना लेकर आ गई स्टीअप ने आरोपी नवीन ज्जा को 24 नॉमबर को पच्छमी बंगाल से गिरपतार किया है इस भी सुसील कुमार के अनुसार 29 मार्च 2021 को महम्मद पुरगा में एक ही परिबार के 5 लोगों की हत्या कर दी गई थी जिसमें नवीन ज्जा को हत्या का मुख्य आरोपी बताया गया था इस घटना के बाद से नवीन ज्जा फरार चल लहा था इसी कारण पुलिस ने आरोपी पर 50,000 रुप्य का इनाम भी रखा था पुलिस ने नवीन ज्जा के फरार होने के बाद उसके घर कुर की जपती की भी करवाई की थी लेकिन फिर भी आरोपी पुलिस के गिरपत में नहीं आ पाया था एस्पी ने बताया है कि आरोपी को बेनी पटी लेकर जाया जा रहा है उन्होंने कहा कि नवीन ज्जा का प्राधिक इतिहास रहा है वह हत्या आर्म्स एक्ट सहित कई मामलों में आरोपित है उस पर सिर्फ बेनी पटी थाने में ही चार मामले में प्रात्मी की दर्ज है इसमें था देशनां लोग एते कलकताव इन पर इंस्पेटर्ट में थे अंकरवी थे और वल था अलगातार हमारे पूरिस अधिक्ष्टर्टाव मद्वनि शुजी बावु लगातार लगे हो तो देख रहें कि सक्सेस हुआ अपको काते थे भी पक्रा रहा है दूर बदल के अपना हुआ रहा है वह फदल के अदूशा काम का रहा है यह सोडिया उनकर इस अधरे सबस्क्राइब लगाए खरती शार पढ़ती जाए वाग कॉंटर वाग कॉंटर्क्रेंश नहीं मशीन विनिश कहिए जनाव क्या बात है कॉंट्रेक्टर साहब कॉंट्रेक्टर नहीं एशिन पेंट्स का GX90 अब हर कॉंट्रेक्टर होगा